देखते हैं इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन 2021 जो एनुअल एग्जाम हुआ है Political Science का, देखेंगे इसमें राजनीतिक शास्त्र का सौ प्रश्न जो कि सटीक सौ परसेंट सिक्योर आंसर मिलेगा। सौ क्वेश्चन का आपको आंसर दिया जाएगा, जो कि यह देखिए क्वेश्चन बुकलेट नंबर सेट का जो है सी है, लेकिन अपना जो है मिलाइएगा, चारों ऑप्शन वही होगा लेकिन क्वेश्चन इधर उधर रहेगा, क्वेश्चन सेम वही रहेगा, ऑप्शन भी सेम वही रहेगा, लेकिन सीरियल नंबर इधर उधर चेंज रहता है हर पुस्तिका में, जो बुकलेट कोड है उस अलग अलग हुआ है, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं है। आप ये सी से हम बता रहे हैं, यदि किसी का सी होगा तो अच्छा है कि आप सीरियल से मिलाइएगा। चलिए हम देखते हैं क्वेश्चन की ओर, जो कि ऑथेंटिक होगा, सौ परसेंट आपको सिक्योर क्वेश्चन मिलेगा, सौ में सौ, जो कि सही सही क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, इसलिए टाइम इतना लगता है। चलिए आगे, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर सब्जेक्ट का आपको वीडियो प्रोवाइड कराया जाए तो आपके पास पहुंच जाए, साइंस हो या आर्ट्स सभी विषय का। तो चैनल पे यदि न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल को शेयर कीजिए ताकि वीडियो कोई और देख सके और इसे मिला सके। चलिए पहला यहाँ आप क्वेश्चन देखते हैं। दिया हुआ है कि प्राकृतिक न्याय का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस तत्व पर बल दिया, तो इसका आंसर डी होगा, कानूनी दृष्टांत। चलिए आगे चलते हैं। दो नंबर क्वेश्चन है कि न्याय व्यवस्था को सुरक्षित रखने में किस तत्व की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका है? सी, प्रभावी विधिक व न्यायिक व्यवस्था। चलिए तीन नंबर में चलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा अधिकार अंतःकरण की स्वतंत्रता पर बल देता है? डी, नैतिक अधिकार। क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। किसने कहा कि कि कानून के बल के बिना अधिकार एक शब्द की तरह है जिससे मनुष्य का कोई सुरक्षा नहीं हो सकती? तो इसका आंसर बी होगा, थॉमस हॉब्स। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। उन्नीस सौ अड़तालीस में संयुक्त राष्ट्र संघ ने कौन सी घोषणा अपनाई? तो आंसर क्या होगा? ए, मानव अधिकारों की सार्वभौम घोषणा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर चलते हैं। अधिकारियों की सामाजिक उपयोगिता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो इसका आंसर ए होगा, थॉमस हॉब्स। चलिए सात नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। आधुनिक ग्रहण युक्त व्यक्तित्व की अवधारणा किसकी चिंतन में निहित है? तो इसका आंसर बी होगा, लॉक वर्क वर्क लॉक व वर्क। आंसर क्या होगा? बी होगा, सात का बी। चलिए एट नंबर में है कि नागरिक गणतंत्रवाद का सूत्र किसने प्रतिपादित किया? तो रूसो ने, बी आंसर बी, आठ का बी। नौ नंबर, नागरिक निष्क्रियवाद पदबंध प्रतिपादित किया, तो इसका आंसर डी होगा, टी एस मार्शल ने।
चलिए आगे है दस नंबर, किसने कहा कि धर्म लोगों के लिए अफीम है? मार्क्स। सी आंसर क्या होगा? सी, दस का सी मार्क्स। आगे है क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि विधान परिषद के अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर सभापति होगा ए, आंसर ए होगा सभापति ग्यारह का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बारह नंबर, राज्य विधानमंडल में विधान परिषद को जाना जाता है, इसका आंसर उच्च सदन होगा। राज्य विधानमंडल जो होते हैं उस सदन से जाने जाते हैं, इसका आंसर क्या होगा? ए होगा, बारह का ए। तेरह नंबर, बिहार विधान परिषद में सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? दो सौ तैंतालीस सीटों की संख्या है। विधानसभा की बैठक में गणपूर्ति के लिए कम से कम कितने सदस्यों को की उपस्थिति आवश्यक है? तो इसका आंसर पचास सदस्यों की, बी, चौदह का बी। चलिए पंद्रह नंबर में आते हैं, एक साल में विधानसभा के कितने अधिवेशन आवश्यक? चार, आंसर बी। सोलह में मौलिक अधिकार का अभिरक्षक कौन होता है? सर्वोच्च न्यायालय, इसका आंसर क्या होगा? बी होगा, सोलह का बी। जल्दी जल्दी देख लेते हैं कम समय में। चलिए आगे है सत्रह, भारतीय न्यायपालिका किस प्रक्रिया के अंतर्गत कार्य करती है? बी, कानूनी की उचित प्रक्रिया। अठारह में है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु क्या होती है? बासठ वर्ष, अठारह का सी। चलिए आगे उन्नीस नंबर, भारतीय न्यायपालिका का शीर्ष न्यायालय कौन होता है? सर्वोच्च न्यायालय, बी आंसर बी। बीस का भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत को राज्यों का संघ घोषित किया गया? प्रथम अनुच्छेद, अनुच्छेद एक में, यानी बीस का ए आंसर। चलिए इक्कीस नंबर, शीत युद्ध के दौरान जर्मनी का एकीकरण किस वर्ष में हुआ? तो अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे में, इक्कीस का सी। बाईस नंबर में संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? तो इसका आंसर ए होगा टिग्रिव लाइव। तेईस नंबर में है ताशकंद समझौता कब हुआ? उन्नीस सौ छाछठ, तेईस के सी। चौबीस नंबर में है कि सर्वोच्च न्यायालय ने किस महत्वपूर्ण निर्णय में कहा कि कोई भी संवैधानिक संशोधन द्वारा हमारे मौलिक अधिकारों में कोई कटौती नहीं की जा सकती है? तो इसका आंसर क्या होगा? सी, केशवानंद भारती उन्नीस सौ तिहत्तर। चलिए आगे है पच्चीस नंबर में संविधान के किस संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया? पच्चीस के सी, उन्नीस सौ छिहत्तर का बयालीसवां संविधान संशोधन। चलिए आगे है छब्बीस नंबर है देश की रक्षा करना का कर्तव्य किस कोटि में आता है? मौलिक कर्तव्य छब्बीस के सी। सत्ताईस में है कि चुनाव अंक कोटा निकालकर मतों की गणना किस प्रणाली के अंतर्गत की जाती है? तो अस्पष्ट बहुमत प्रतिनिधित्व प्रणाली यानी बी, सत्ताईस का बी आंसर। कैबिनेट के मेहराब की आधारशिला किस, किसे कहा गया? आधारशिला जो होता है किसे? प्रधानमंत्री को कहा जाता है, अट्ठाईस को, अट्ठाईस का बी।
उनतीस राज्यों के राज्यों में किसी केंद्र का अभिकर्ता कहा जाता है? उन्नीस नंबर को उनतीस नंबर क्वेश्चन है कि राज्यों के शासन में किसी केंद्र का अभिकर्ता कहा जाता है? तो राज्यपाल को, राज्य में राज्यपाल, डी, उनतीस का डी। चलिए तीस में चलते हैं। राज्यसभा के सदस्य के लिए कितनी न्यूनतम आयु निर्धारित है? तो तीस वर्ष कम, तीस वर्ष से कम, यानी तीस का बी। इकतीस भारत चीन युद्ध किस वर्ष हुए? उन्नीस सौ बासठ, डी आंसर। भारतीय विदेश नीति का आधार क्या है? तो इसका आंसर इनमें से सभी, बत्तीस, बत्तीस का डी आंसर। परंपरागत सुरक्षा नीति के कौन से तत्व हैं? तो इनमें से सभी, तैतीस के डी। किसने कहा स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है? तो सी, चौंतीस का सी तिलक। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा बंदी व्यक्तियों को संवैधानिक अधिकार दिए गए? तो इसका जो होगा अनुच्छेद बाईस होगा, पैंतीस का ए। भारत में किस तरह की कार्यपालिका है? तो छत्तीस का आंसर क्या होगा? बी, वास्तविक कार्यपालिका। सैंतीस में भारतीय संसद के उच्च अथवा द्वितीय सदन का नाम क्या है? तो इसका आंसर क्या होगा? लोकसभा, ए, सैंतीस का ए आंसर। चलिए आगे है अड़तीस, लोकसभा में बिहार के संसदों की कुल संख्या कितनी है? तो चालीस, अड़तीस का ए। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति दो आंग्ल भारतीयों को लोकसभा में मनोनीत कर सकता है? तो इसका आंसर क्या होगा? अनुच्छेद तीन सौ इकतीस, उनतालीस के सी। चालीस में है साधारण विधेयक को राज्यसभा कितने दिनों तक रोक सकती है? तो इसका आंसर क्या होगा? चौदह दिन, लेकिन ऑप्शन के अनुसार यह तीन माह तक है, बोर्ड के अनुसार जो भी होगा आंसर दिया जाएगा। चलिए आगे है इकतालीस का भारतीय योजना आयोग कब समाप्त कर दिया गया? दो हज़ार चौदह, डी, इकतालीस का डी। बयालीस में एक मोहन रेखा कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर, बयालीस का ए। देश में आंतरिक गड़बड़ी के कारण संकटकालीन स्थिति की घोषणा कब हुई थी? उन्नीस सौ पचहत्तर, तैंतालीस के सी। संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं? तो छः, डी, चौवालीस के डी। पैंतालीस में संयुक्त राष्ट्र संघ के तत्वाधान में निःशस्त्रीकरण आयोग कब बना? तो उन्नीस सौ उनसठ में इसका आंसर सी होगा। क्या होगा? पैंतालीस के सी, इसके ऑप्शन के अनुसार उनसठ होगा, लेकिन उन्नीस सौ अठहत्तर निःशस्त्रीकरण हुआ है तो उन्नीस सौ उनसठ में पैंतालीस के सी होगा। चलिए आगे है छियालीस में कि अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की स्थापना किसने की? तो इसका आंसर क्या होगा? शाहजानंद साहनी होता है, लेकिन इसमें ऑप्शन नहीं है। बोर्ड आंसर जारी करेगा तो उस समय वीडियो बना दिया जाएगा, उस समय मिला लीजिएगा। लेकिन यह इसका आंसर जो होगा शाहजानंद साहनी होगा, ऑप्शन नहीं है इसमें आंसर, तो सरदार पटेल कर सकते हैं। चलिए आगे है, लेकिन यह सही शाहजानंद साहनी होगा छियालीस का। चलिए विश्व एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है, ए।
सर्वप्रथम किस राज्य में महिलाओं को पंचायतों में पचास प्रतिशत आरक्षण दिया गया है? तो बिहार। ऐसे उत्तर प्रदेश है, ऑप्शन नहीं है तो बिहार। सेकंड नंबर अड़तालीस। चलिए अड़तालीस का सी हो गया। उनचास का ब्रेजनेव किस देश की राष्ट्रपति थे? तो सोवियत संघ, रूस। उनचास का सी। प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका आंसर मार्शल टीटो। पचास का डी। इक्यावन, किस विचारक ने युद्ध को क्रूर अनिवार्यता कहा? हीगल। इक्यावन का बी। चलिए आगे चलते हैं। किसने कहा कि शांति कायरों का सपना है? तो इसका आंसर बी होगा मुसोलिनी। तिरपन में अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा बनाए रखने हेतु उन्नीस सौ बीस में किस संगठन की स्थापना हुई थी? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। तिरपन के ए, तिरपन के ए। चौवन में अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सत्तावन, चौवन के बी। चलिए आगे पचपन, भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पचास, पचपन के बी। छप्पन, भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे, छप्पन के बी। संतावन, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पैंतालीस, संतावन के ए। अंठावन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ अवस्थित है? इसका आंसर डी, हेग। क्या होगा? हेग, अंठावन का डी। चलिए आगे है उनसठ। चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए सौ परसेंट आपको एक्यूरेसी के साथ दिया जा रहा है, कोई भी अगर गलत होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। चलिए उनसठ नंबर में है गुट निरपेक्ष देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो बेलग्रेड, उनसठ का डी। किस वर्ष में पश्चिमी राष्ट्रों ने नाटो की स्थापना की थी? उन्नीस सौ उनचास, साठ का सी। इकसठ विकेंद्रीकरण किस शासन की विशेषता है? तो सैनिक शासन का, यानी प्रशासनिक होता है, इकसठ का सी। बासठ में भारतीय संविधान की किस सूची पर केंद्र और राज्य दोनों विधायिकाएं कानून बना सकती है? तो समवर्ती सूची सी, बासठ का सी, समवर्ती सूची। तिरसठ में है कि दक्षेस का पहला सम्मेलन किस देश में हुआ था? तो बांग्लादेश। आंसर क्या होगा? बी, तिरसठ का बी। चौंसठ नगर निगम स्थापित होने के लिए कम से कम कितनी जनसंख्या आवश्यक है? तो पाँच लाख से अधिक। आंसर चौंसठ का सी। पैंसठ में है कि भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के अनुसार जो व्यक्ति पंजीकरण के माध्यम से भारतीय नागरिकता प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें अब भारत में कम से कम कितने वर्ष तक निवास करना होगा? पाँच वर्ष। बी। चलिए उसी प्रकार आगे चलते हैं। छाछठ में हमारी नियोजन व्यवस्था किस विचारधारा पर आश्रित है? तो लोकतंत्रवादी समाजवाद, छाछठ के सी। सड़सठ किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ कार्यक्रम को विशेष स्थान दिया गया है? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नासी, यानी सड़सठ का सी। अड़सठ किस संविधान संशोधन के द्वारा नगर निकायों को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो इसका आंसर होगा चौहत्तरवां संविधान संशोधन अड़सठ के सी।
उनहत्तर अनुसूचित जन अनुसूचित जाति संघ की स्थापना किसने की? तो भीमराव अंबेडकर बी, उनहत्तर के बी। सत्तर भारत के प्रथम राष्ट्रपति का नाम क्या है? अभी वर्तमान में, भारत के वर्तमान तो रामनाथ कोविंद, सत्तर का ए। चलिए आगे है इकहत्तर, क्षेत्रीय दलों के शक्तिशाली होने से भारत में संघवाद कौन सा प्रतिमान उभर रहा है? तो इसका आंसर एकात्मक संघवाद होगा, इकहत्तर का ए। बहत्तर संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को राज्य सूची के किसी विषय पर विधान बनाने की शक्ति देता है? अनुच्छेद दो सौ उनचास, बहत्तर का डी। बहत्तर का डी। तिहत्तर में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का सुझाव निम्नलिखित में से किसे दिया गया है? सी अशोक मेहता समिति। तिहत्तर का सी। बलवंत राय मेहता समिति ने निम्नलिखित में किस अंग को अधिक शक्तिशाली बनाने का सुझाव दिया है? पंचायत बी। चौहत्तर का बी। पचहत्तर में तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को कितने कार्य सौंपे गए हैं? तो डी, पचहत्तर का डी उनतीस। छिहत्तर में तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो ग्यारहवीं अनुसूची छिहत्तर के सी। सतहत्तर यदि राज्यसभा किसी संविधान संशोधन विधेयक पर लोकसभा में असहमत हो तो क्या विकल्प है? तो इसका आंसर क्या होगा? डी, लोकसभा को राज्यसभा के प्रस्तावों को अस्वीकार करने का अधिकार होता है। सतहत्तर का डी। अठहत्तर में चलते हैं, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में कुल कितने राज्य हैं? पचास। अठहत्तर का बी। उन्नासी में चलते हैं, जर्मनी का एकीकरण कब हुआ? उन्नीस सौ नब्बे। उन्नासी का सी। आगे है अस्सी, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्तीय आपातकाल लगाया जाता है? तो अनुच्छेद तीन सौ साठ, अस्सी का सी। किसने कहा कि राजनीति मूल्यों का प्राधिकृत विनिधान है जो किसी समाज में बाध्यकारी होते हैं? तो इसका जी ए आमाड। अस्सी का, इक्यासी का क्या होगा? सी। इक्यासी का सी। चलिए आगे है बयासी में कि प्राचीन युग में राज्य का क्या रूप था? नगर राज्य। बिरासी का ए। तिरासी किससे सत्ता का सिद्धांत शास्त्री माना जाता है? इसका आंसर मैक्स वेबर होगा, लेकिन ऑप्शन नहीं है तो इसको हीगल दे सकते हैं डी। यदि बोर्ड का आंसर आएगा तो पता चलेगा। ठीक है, गलत क्वेश्चन है कि सही है। चलिए आगे चलते हैं। चौरासी में कि प्लास्ट प्लाटिक्स नामक पुस्तक का लेखक कौन है? अरस्तु। चौरासी का बी। चलिए आगे पचासी, किसने कहा कि मुझे स्वतंत्रता दो या मुझे मार दो? इसका आंसर क्या होगा? H J Laski, S J Laski. पचासी का डी। जितना जितना नंबर आएगा कमेंट करते रहिए। चलिए आगे है, किसने कहा कि मनुष्य जन्म से स्वतंत्र है किंतु हर जगह बेड़ियों में जकड़ा हुआ है? तो इसका रूस। छियासी का सी, रूसो ने। सतासी, निम्नलिखित में से कौन सा मार्क्सवादी विचारधारा से संबंधित नहीं है? पूंजीवादी समाज। सतासी का ए। अट्ठासी, ए ग्राम ऑफ पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स नामक पुस्तक का लेखक कौन है? एग्राम, ए ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स का नामक का पुस्तक का लेखक जो होते हैं लॉस्की है। कौन है? एच जे लॉस्की, डी, अट्ठासी का डी। नवासी में भौतिक समानता का अर्थ होता है सामाजिक, सामाजिक समानता, बी, बी होगा आंसर। नवासी का क्या होगा? बी। नब्बे में चलते हैं, किस सिद्धांत के अनुसार वर्गहीन समाज में ही न्याय उपलब्ध हो सकता है? लोकतांत्रिक समाजवादी, नब्बे का डी। इक्यानवे, राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल क्या है? ए, इक्यानवे के ए छः वर्ष। बानवे में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा के अध्यक्ष, बानवे के सी। तिरानवे, नई अखिल भारतीय सेवाएं स्थापित करने की दृष्टि से विशेष महत्व किसका है? तो राज्यसभा के प्रस्ताव का, तिरानवे का ए। चौरानवे, प्राक्कलन समिति के सदस्य कौन होते हैं? लोकसभा के सदस्यों में से चुने जाते हैं, यानी चौरानवे का बी। पंचानवे, विधान परिषद के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए होते हैं? तो इसका आंसर छः वर्ष, बी, पंचानवे का बी। विधान परिषद का सदस्य निर्वाचित होने के लिए कितनी उम्र आवश्यक है? तो छियानवे का डी, तीस वर्ष। संतानवे, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची के प्रेरणा कहाँ से ली जाती है? तो ऑस्ट्रेलिया से, संतानवे का सी। निम्नलिखित में से कौन संघ सूची का एक विषय है? रक्षा, अंठानवे का बी। निन्यानवे, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा समवर्ती सूची में कौन से विषय जोड़े गए हैं? तो जनसंख्या नियंत्रण, निन्यानवे का ए। सौ, भारतीय संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसके पास होती है? तो केंद्र सरकार, केंद्र के पास, सौ का सी, यानी हंड्रेड जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा? सी, केंद्र के पास। तो ये क्वेश्चन सौ आपको मिल चुका है। आप लोग अपना मिलाकर कमेंट में कमेंट कीजिए कि कितना मार्क्स आया है, अपना अपना बता दीजिए का उसमें कमेंट करके, ठीक है। चलिए, तो यह सौ क्वेश्चन आप लोग मिल गया है। नेक्स्ट सब्जेक्ट जो एग्ज़ाम होगा अगले दिन, उसका इंतज़ार वीडियो दिया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कीजिए ताकि सभी लोग के पास पहुंच जाए। जो भी मिलेगा आंसर थोड़ा सा लेट से मिलेगा लेकिन सटीक मिलेगा, सही मिलेगा। चलिए, धन्यवाद, जय हिंद।